हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Technicalabhay में। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या आपको भी वो ज़रूरी है फॉर्म भरना जो यूएस की नई टैक्स इंफॉर्मेशन फॉर्म है जो कि google adsense को आ रही है और काफ़ी जो हमारे YouTube creators हैं उन सभी को ये फॉर्म का अपडेट आ रहा है कि आप अपना टैक्स इंफॉर्मेशन अपडेट करें तो आपको ये पंद्रह परसेंट तक का ये टैक्स लग नहीं, आप अगर अपडेट करोगे इकतीस मई तक तो आपको ये पंद्रह परसेंट टैक्स से बढ़ के तीस परसेंट हो जाए। क्या है ये यूएस टैक्स? तो यूएस से जितने भी व्यूज़ आएंगे आपके चैनल पे, यूएस गवर्नमेंट उसका टैक्स ले, लेगी, आपको टैक्स पंद्रह परसेंट टैक्स लेगी अगर आपने ये सारा इन्फॉर्मेशन डिटेल भर दिया, और नहीं भरोगे तो आप वो तीस परसेंट लेगी। तो इसी वीडियो में मैं आपको ये सारे बातों का डिस्कस करूंगा और साथ ही साथ मैं आपको फॉर्म भरना भी सिखाऊंगा कि कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप भरते हैं। अंदर कुछ आर्टिकल्स वगैरह होते हैं, वहाँ पे मे भी आपको प्रॉब्लम्स आ सकती है भरने टाइम पे, तो आप इस वीडियो को जब पूरा अंत तक देखोगे तो आपको कैसे फॉर्म भरे वो समझ में आ जाएगा। मैंने भी अपना फॉर्म भर दिया है। और एक क्वेश्चन और आता है जो कि क्या जिनका YouTube चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ है क्या वो भी ये फॉर्म को भरेंगे, ये सारी प्रोसेस को कंप्लीट करेंगे? तो जी हाँ दोस्तों, मैं बताता चलूँ कि वो भी इस फॉर्म को भरेंगे और अगर उनके adsense अकाउंट पे ये नोटिफिकेशन आ गया होगा इस टाइप का जैसा आपको अभी स्क्रीन पे दिख रहा है, तो आपको भी फॉर्म भरना पड़ेगा। ये नोटिफिकेशन उन यूजर को आ रहा है जब YouTube का कोई क्राइटेरिया सेट नहीं था कि चार हज़ार वॉच टाइम होने के बाद ही आप मोनेटाइजेशन अप्लाई कर सकते हो। तो उस टाइम पे क्या होता था कि जब आप YouTube channel अपना बनाते थे तो उस टाइम ही आपको आप इजीली लिंक कर सकते थे अपने adsense के अकाउंट से। तो उस टाइम के जितने भी यूजर्स हैं जो भी अपने इस प्रोसेस के थ्रू अपना adsense अकाउंट अपने YouTube channel से लिंक कर लिया है तो उन सभी को ये नोटिफिकेशन गया होगा, तो आप इसे ज़रूर भर ले। अगर नहीं भरोगे तो मैं इनका इसका क्या नुकसान होगा मैं आपको ये बता ही दिया था कि पंद्रह परसेंट से टैक्स बढ़ के तीस परसेंट की ओर चला जाएगा, तो इसमें आपका ही नुकसान होगा। लास्ट डेट इसका इकतीस मई तक है, तो आप जल्द से जल्द इस फॉर्म को भर ले। तो आगे इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों फॉर्म भरने से पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि आप इस फॉर्म को सिंपली फ़ोन से भी भर सकते हो, मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे भर के दिखाऊंगा। तो प्रोसेस दोनों सेम ही है, बट आप कहीं से भी भर सकते हो। तो चलिए कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ बढ़ते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपने adsense का अकाउंट खोल लेना पड़ेगा। adsense का अकाउंट खोलते ही आपको इस तरह का कुछ ऊपर नोटिफिकेशन दिख रहा होगा। मैं इसे थोड़ा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। तो सिंपली इस नोटिफिकेशन में जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे एक ऐड टेक्स्ट इन्फॉर्मेशन का आपको यहाँ पे ऑप्शन बन के आ रहा होगा। सिंपली आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको अपना ईमेल साइन अप करना पड़ेगा वापस से। ईमेल साइन अप करने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि आगे क्या करना पड़ेगा।
तो जैसे ही आप अपना ईमेल साइन अप कर लेंगे तो ईमेल साइन अप करने के बाद आपको पहला एक ऑप्शन दिखेगा इंडिविजुअल और दूसरा दिखेगा नॉन इंडिविजुअल एंटिटी। अगर आप किसी बिजनेस किसी एजेंसी के अंदर काम कर रहे हो तो सिंपली आप नॉन इंडिविजुअल कर दो, नहीं तो आप सिंपली इंडिविजुअल कर दो। तो मैं इस केस में इंडिविजुअल हूँ तो मैं इंडिविजुअल पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद आपको ये पूछ रहा है कि क्या आप यू एस सिटीजन है या नहीं, तो मैं नहीं हूँ तो सिंपली मैं नो पे क्लिक कर दूंगा। नो पे क्लिक करने के बाद सिंपली उसके बाद आपको नीचे दो और ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो कि दो फॉर्म है। पहले फॉर्म का तो ये मतलब है कि आप नॉन यू एस सिटीजन हो और दूसरा कि आप इंडिविजुअल हो। तो जो कि मैं सच में इंडिविजुअल हूँ और नॉन यू एस सिटीजन हूँ तो मैं सबसे पहले फॉर्म पे जाऊँगा, दूसरे फॉर्म को कोई मतलब ही नहीं है। उसके बाद सिंपली मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर दूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको एक फॉर्म फिर से खुल जाएगा। तो फॉर्म खुलने के बाद सबसे पहले आपको ऊपर अपना ऑफिशियल नाम दिख जाएगा। उसके बाद आपको एक डी वी ए सेक्शन है, इस सेक्शन को आप छोड़ दो। नीचे आप सिंपली अपना कंट्री सेलेक्ट कर लो। तो मैं इंडिया से हूँ तो सिंपली मैं अपना इंडिया सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे फॉरेन टीन नंबर कोई मांग रहा है, तो ये foreign T I N number basically PAN number को ही बोला जाता है। इस आर्टिकल के मदद से आप देख सकते हो कि फॉरेन टीन नंबर ही आपका जो इंडिया में पैन नंबर के नाम से जाना जाता है। तो सिंपली आप इसमें अपना पैन नंबर भर दो। पैन नंबर भरने के बाद आप सिंपली इसके नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर दो। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करने के बाद सिंपली आपको इस आपसे ये एड्रेस मांगेगा। याद रखिए आप वही एड्रेस देना इसमें जो कि आप जब adsense आप अपना अकाउंट बनाए थे उस टाइम जो आपने एड्रेस दिया था वही एड्रेस इसमें सेम आप एड्रेस दे सकते हैं। एड्रेस देने के बाद सिंपली आप इसमें आपको फिर से या यस या नो का ऑप्शन पूछेगा, तो आप सिंपली आप इसमें यस पे क्लिक कर दें। यस पे क्लिक करने के बाद आप रेसिडेंट कंट्री रिलीजन पे क्लिक करके उसके बाद सिंपली आप अपना इंडिया सेलेक्ट कर ले। इंडिया सेलेक्ट करने के बाद आप इसे हल्का सा स्क्रॉल नीचे कर ले। स्क्रॉल नीचे करने के बाद आप सिंपली सर्विस में क्लिक कर दे। आपसे ये पूछेगा कि आप कौन कौन से सर्विस इस adsense से चलाते हैं, तो आप तीनों सर्विस को क्लिक कर दे। तो सिंपली आप सबसे पहला सर्विस को क्लिक करके आप आर्टिकल पैराग्राफ पे क्लिक करके आर्टिकल सेवन सेलेक्ट कर ले। आर्टिकल सेवन सेलेक्ट करने के बाद आप उसके बाद ज़ीरो परसेंट रिड्यूस रेट पे आप इसे क्लिक कर दे। उसके बाद यहाँ पे भी आप इस चेक बॉक्स पे आप क्लिक कर दे। इसके बाद आप नेक्स्ट चेक बॉक्स पे क्लिक करके आप इसमें से आर्टिकल बारह को सेलेक्ट कर ले। आर्टिकल बारह को सेलेक्ट करने के बाद इसमें पंद्रह परसेंट परसेंटेज आप डाल दें। उसके बाद फिर इसके भी चेक बॉक्स पे आप इसे क्लिक कर दें। उसके बाद फिर लास्ट वाले चेक बॉक्स पे आप क्लिक कर दें। उसके बाद उस पर भी आप आर्टिकल बारह सेलेक्ट कर लें और इसमें भी आप इसके परसेंटेज को पंद्रह परसेंट पे आप रख दें। पंद्रह परसेंट पे रखने के बाद आप सिंपली इसे स्क्रॉल डाउन करके नीचे ले आए और इस चेक बॉक्स में आप सिंपली क्लिक करके नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर दे। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करने के बाद आपको जो आपका डॉक्यूमेंट है कुछ इस तरह से प्रीव्यू दिखाएगा। तो प्रीव्यू दिखाने के बाद आप सिंपली इसमें कंफर्म के बटन पे क्लिक कर दे। कंफर्म के बटन पे क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर दे।
नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे आपसे लीगल नेम पूछेगा, जो आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड पे लीगल नाम हो। तो आप इसमें सिंपली अपना लीगल नाम दे दें। लीगल नाम देने के बाद आप सिंपली यस पे क्लिक करके फिर से आप नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर दें। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करने के बाद आपसे ये फिर से कुछ इन्फॉर्मेशन लेगा, तो आप इस इन्फॉर्मेशन को भी भर दें। तो सबसे पहला जो आपको इन्फॉर्मेशन है वो दिया हुआ है, तो आप इस पर नो पे क्लिक कर दें और उसके बाद आई क्लैरिफाइड पे क्लिक कर दें। उसके बाद नेक्स्ट आपको ये पूछ रहा है कि अगर आपने पहले कभी adsense से पैसे लिए हैं तो आप नीचे वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर दें, और अगर आपने कभी भी adsense से पैसे नहीं लिए हैं, क्योंकि हंड्रेड डॉलर पे ये रिडीम होता है मिनिमम, तो आप सिंपली ऊपर वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर दें। तो इस केस में मैंने अपना कभी भी इस adsense अकाउंट से पेमेंट नहीं लिया है, तो मैं सिंपली ऊपर वाले ऑप्शंस पे क्लिक करके मैं सिंपली इस फॉर्म को सबमिट कर दूंगा। फॉर्म को सबमिट करते ही ये फाइनल प्रोसीजर कंप्लीट हो जाएगा और फाइनल प्रोसीजर कंप्लीट होने के बाद आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। फॉर्म सबमिट होने के बाद आप अपना स्टेटस देख सकते हैं, जो कि मेरा स्टेटस अप्रूव हो गया है। और उसके बाद मैंने ये पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट और ज़ीरो परसेंट दोनों का, तीनों का क्लेम कर लिया है। तो इस तरह से कुछ फॉर्म भरा जाता है सही तरीक़ा से, तो कि आपका अप्रूव हो जाएगा और आपके ईमेल पे भी ये अप्रूवल चला जाएगा।
तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उस घंटी के आइकन को दबा दें ताकि फ्यूचर में मैं कोई वीडियो डालूँ तो आप तक वो वीडियो पहुंच सके। मैं मिलता हूं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।